लोकसभा चुनावों की तारीखों के ऐलान के बाद सभी नेता चुनावी मैदान में उतरने को पूरी तरह तैयार हैं। सभी नेताओं ने कमर कस ली है, लेकिन ये तैयारी बस नेताओं की ही नहीं, आपकी भी है, क्योंकि तय तो आप ही लोगों को करना है कि आखिर 4 जून को किसके सर पर प्रधानमंत्री का ताज सजेगा। तो क्या आपको पता है कि आपके इलाके में चुनाव किस डेट को है, कब आपके राज्य में चुनाव होगा? अभी तक आपको नहीं पता तो चलिए बताते हैं। लोकसभा की 543 सीटों पर सात फेज में वोटिंग होगी। तारीखों की घोषणा के साथ ही देश भर में आदर्श आचार संहिता भी लागू हो गई है। 19 अप्रैल से लेकर 1 जून तक सात फेज में देश के अंदर मतदान होंगे और 4 जून को ही पता चल जाएगा कि इस बार देश का प्रधानमंत्री कौन होगा। सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि आपके इलाके में चुनाव कब है। भारत में 543 लोकसभा सीटों के लिए चुनाव होने हैं, जिसमें 18 साल के ऊपर के सभी लोग वोट दे सकते हैं। आपके मन में सवाल जरूर होगा कि आपके क्षेत्र में किस चरण में चुनाव है या आपको किस तरह पता चलेगा। ये जानने के लिए आप एक तो ये देख सकते हैं कि आपके राज्य में कौन से चरण में चुनाव है। अगर एक से ज्यादा चरणों में आपके राज्य में चुनाव हो रहे हैं तो आप फिर ऑनलाइन पता कीजिए। इस बात का पता करने के लिए आपके क्षेत्र में कौन से चरण में चुनाव होंगे, आप अपनी वोटर लिस्ट चेक कर सकते हैं ऑनलाइन। उसमें इसके बारे में सारी जानकारी होती है। आपके यहाँ किस तारीख को चुनाव होगा ये आपको आसानी से पता चल जाएगा। वोटर लिस्ट चेक करने के लिए सबसे पहले आपको election commission of India की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। आप गूगल कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट को और फिर उसके बाद आप सारी जानकारी ले सकते हैं। वहाँ आपको जानकारी दर्ज करानी है आपके क्षेत्र की वोटर लिस्ट की। आपको अपनी कुछ पर्सनल डिटेल्स वहाँ डालनी होंगी, जिसके बाद आपको ईजिली पता चल जाएगा कि आखिर आपके इलाके में चुनाव कब है, जिसमें आपका भी नाम होगा। सबसे पहले चरण की बात करें तो पहले चरण में कुल 21 राज्यों की 102 सीटों पर मतदान होगा। और दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में छठे फेज में चुनाव होगा, यानी कि 25 मई को दिल्ली में सातों सीटों पर इलेक्शन हो जाएंगे। ऐसे ही अगर हम बात महाराष्ट्र की करें तो महाराष्ट्र में 5 चरणों के अंदर वोटिंग होगी और यहाँ 48 सीटें हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने यह भी इस बार बताया है कि अगर कोई विकलांग या बुजुर्ग है तो वो घर पर ही वोट दे सकता है और साथ ही साथ पॉलिटिकल पार्टियों को भी वार्निंग दी है। उन्होंने कहा है कि क्रिमिनल बैकग्राउंड के कैंडिडेट को खड़ा किया गया तो ये पूछा जाएगा कि ऐसा क्यों हुआ है, उन्हें साफ छवि का उम्मीदवार नहीं मिला, ये भी पूछा जाएगा। राजीव कुमार ने कहा है कि उम्मीदवार को भी अपने क्रिमिनल बैकग्राउंड की सारी एक-एक जानकारी देनी होगी, अखबारों में छपी जानकारियां भी देनी होगी, उसके बाद ही उनसे सवाल किए जाएंगे। और अगर उम्मीदवार क्रिमिनल बैकग्राउंड का निकला तो जानकारी फिर चुनाव आयोग लेगा कि क्यों पार्टी ने उम्मीदवार को उतारा है, क्या कोई और उम्मीदवार नहीं मिला। ये वार्निंग साफ-साफ सभी पार्टियों को दे दी गई है। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी, जाते-जाते हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह जुड़े रहिए NewsBook के साथ।